जय माता दी दोस्तों, नवरात्रि के दूसरे दिन आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज माता ब्रह्मचारिणी का दिन है तो मैं आपके साथ में आज बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर करूंगी नवरात्रि स्पेशल, जो कि मैंने इस लौकी और आलू के साथ में बनाई है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस रेसिपी के लिए हम लौकी और आलू को इस तरीके से काट लेंगे ताकि हमें इसके पीस करने में आसान हो जाए। हमें बहुत छोटे पीसेस नहीं रखने इसके। तो देखिए इस तरीके से हमें इतने बड़े बड़े पीसेस करने हैं इन आलू और लौकियों के। बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और आप एक दिन खा लेंगे तो नौ दिन इसी तरीके से बनाना चाहेंगे, बहुत ही एनर्जी मिलेगी आपको। और लौकी तो ऐसे भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा और एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि कैसी लगी थी आपको रेसिपी। इस तरीके से देखिए दोस्तों, हमने लौकी और आलू को काट लिया। अब हमने कुकर चढ़ा दिया गैस पे, इस पर हम घी डालेंगे। मैंने एक चम्मच घी डाला है, बहुत ज़्यादा घी नहीं लगेगा इसमें, क्योंकि ये बिना घी के भी बन सकता है दोस्तों, पर थोड़ा सा जीरा का तड़का देना था इसलिए मैंने डाल दिया है। अगर आपको जीरा का तड़का ना देना हो तो आप ऐसे डायरेक्ट ही बना सकते हैं, बिना घी के भी बहुत ही शानदार बनकर तैयार होती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने जीरा और हरी मिर्च का फ़ोरन दे दिया है इसमें। ये मूंगफली के दाने हैं जो कि मैं इसमें डालूंगी, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और मूंगफली तो हर किसी को पसंद होती है, तो प्लीज़ डालिएगा ज़रूर। तो देखिए इन सभी को हमें थोड़ी देर के लिए भुनना है। अब इन आलूओं को हम डाल देंगे जो हमने काट के रखे थे। आलू के पीसेस को दोस्तों लौकी के पीसेस के जैसे ही रखिएगा, बहुत छोटे नहीं करने हैं हमें, क्योंकि कुकर में बना रहे हैं, इसमें तो ऐसे भी बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने जीरा, मिर्च, मूंगफली और आलू को मिला दिया है। बहुत देर नहीं पकाना है, थोड़ी देर पका के इसमें हम लौकी को डाल देंगे अपनी। बहुत जगह घिया बोलते हैं इसे। तो इस तरीके से देखिए हमने घिया को डाल दिया है। ये बहुत ज़्यादा पानी छोड़ती है दोस्तों, इसलिए कुकर पूरा भर गया था डालने के बाद, और बनने के बाद बिल्कुल आधे से भी कम हो गई थी। चलाने में थोड़ा दिक्कत हुआ, पर फिर थोड़ी देर के बाद में ये बिल्कुल आधा हो चुका था, तो इसीलिए मैंने एक बार में डाल दिया था इसे। तो इस तरीके से हम धीरे धीरे इसे चला लेंगे। मैंने बड़े कुकर में इसलिए नहीं बनाया कि ये मुझे पता था कि आधा हो जाएगा, फिर बाद में बड़ा कुकर भी जूठा होगा, तो इसलिए मैंने इसे इसी में बना दिया। इसे हमें ज़्यादा नहीं भुनना है दोस्तों। ये हमने एक चम्मच भर के धनिया का पाउडर डाल दिया है। धनिया पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो आप कोशिश कीजिएगा डालने की। और अगर धनिया पाउडर ना हो और साबुत धनिया हो तो उसे थोड़ा सा तावे पे गरम करके हल्का सा खलका कूट लीजिएगा, कूट के डाल दीजिएगा तो भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए मैंने सेंधा नमक डाला है स्वाद के अनुसार, आप भी व्रत वाला नमक अपने स्वाद के अनुसार से डाल लीजिएगा। बहुत ही हेल्दी डिश बना रही हूँ दोस्तों, जो कि आप अगर नौ दिन भी खाएंगे तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और बहुत फुर्ती बदन में रहेगी।
और बहुत बहुत ही अच्छी रेसिपी है आपके हेल्थ के लिए भी। तो इस तरीके से हमने सारा कुछ मिला लिया है। देखिए दोस्तों, ये कितना कम हो चुका है पहले से। इसमें हमें बिल्कुल ज़्यादा पानी नहीं डालना दोस्तों, आधे कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा पानी मैंने लिया था, क्योंकि लौकी खुद का पानी छोड़ेगा, ज़्यादा पानी डालने पे फिर इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो हम इसे लौकी के पानी में ही पकने देंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने बंद कर दिया, सारा कुछ मिला के बहुत देर तक भुनना नहीं पड़ता है। ये हमने तीन चार सीटियाँ लगवा ली थी, उसके बाद देखिए मैं खोल रही हूँ आपके सामने। ये बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। तो आप भी तीन चार सीटियाँ दिलवाइएगा, लौकी पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो देखिए मूंगफली, आलू और लौकी कितने टेस्टी लग रहे हैं देखने में, इसका कलर कितना प्यारा आया है। और इसे आप जब दही के रायते के साथ या ऐसी प्लेन दही के साथ खाइएगा बहुत ही टेस्टी लगेगी, या फिर धनिया पत्ता की चटनी भी इसके साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरीके से मैं आपको सर्व करके सामने से दिखा रही हूँ किस तरीके से ये बनकर तैयार हुए हैं। और इसमें लौकी की ग्रेवी लगी है उसके पानी की, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुआ था। बहुत ही अच्छा टेस्ट आ रहा था इसका, तीखा तीखा सा। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ इसका लुक कैसा लग रहा है। तो देखिए नवरात्रि स्पेशल डिश बनकर तैयार है, बहुत ही शानदार है और बहुत ही कम घी में बनी हुई है, बहुत ही कम मसालों के साथ में। तो आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छी हेल्दी डिश है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस नवरात्रे पे और हमें बताइएगा कि कैसा लगा आपके परिवार को। देखिए दोस्तों, मूंगफली डालने से इसका स्वाद दुगना हो जाता है। घर में रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। आगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ मिलते हैं। जय माता।